नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। बहत्तर वर्षों बाद आज 28 मार्च को पापमोचनी एकादशी, सात राशियों की लगने वाली है लॉटरी। दोस्तों, चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को पापमोचनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस बार यह एकादशी आज 28 मार्च दिन सोमवार को है। पापमोचनी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी का पूजन किया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी का पूजन करने से सभी पापों से छुटकारा तो मिल जाता ही है, साथ ही साथ उनकी कृपा भी मिल जाती है। शास्त्रों में पापमोचनी एकादशी का विशेष महत्व बताया गया है। मान्यताओं के अनुसार पापमोचनी एकादशी का व्रत करने से ग्रहों के अशुभ प्रभाव भी दूर किए जा सकते हैं। कहते हैं कि इस व्रत को करने से भक्त के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और सभी मनोकामनाएं भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से पूर्ण हो जाता है। इस व्रत को करने से जन्मों जन्मों के पापों का नाश हो जाता है और दुर्भाग्य सौभाग्य में परिवर्तन हो जाता है। सौभाग्य में वृद्धि होने से बिगड़े कार्य भी बनने लग जाते हैं और कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर हो जाती है। यह दिन भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से कष्टों से छुटकारा तो मिल जाता ही है, साथ ही साथ घर में सुख समृद्धि भी आती है। दोस्तों, इस बार पापमोचनी एकादशी का व्रत आज 28 मार्च दिन सोमवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 29 मार्च को किया जाएगा। व्रत पारण करने का जो शुभ मुहूर्त समय है वो 29 मार्च की सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर तिरालीस मिनट तक रहेगा। यह एकादशी भगवान विष्णु जी को समर्पित है और इस दिन माता लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इनकी कृपा प्राप्त करने के लिए यह दिन बहुत खास माना जाता है। इस दिन चावल ना खाएं, चावल खाने को मनाही है। इस दिन सूर्योदय से पहले उठकर भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें और विधि विधान से इस दिन पीले वस्त्र ही पहने और फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें। हो सके तो व्रत का संकल्प लें और यथा योग संभव हो तो कर भी सकते हैं व्रत, नहीं कर सकते तो चावल ना खाएं और सात्विक विचार रखें अपने मन में। और आज पापमोचनी एकादशी के दिन आप चाहें तो दान दक्षिणा भी कर सकते हैं। किसी भी तीर्थ स्थान में स्नान कर सकते हैं, नहाने के पानी में गंगा गंगा जल डालकर भी नहा सकते हैं। दोस्तों, खास बात तो यह कि आज पापमोचनी के दिन, आज पापमोचनी एकादशी के दिन खास संयोग बन रहे हैं, कुछ दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, जिसके कारण कुछ ऐसी राशियां हैं जिनकी लॉटरी लगने वाली है। इनके ऊपर अब धन की देवी माता लक्ष्मी जी खास प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। माता लक्ष्मी कृपा इन राशियों पर बरसने वाली है। दोस्तों, एकादशी की तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित होती है और इस दिन एकादशी के दिन माता लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इसी कारण से माता लक्ष्मी खास कृपा कुछ विशेष राशियों पर पड़ने वाली है। अब इनके भाग में बहुत लाभ देखने को मिलेगा। इनका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। अब इनकी रूठी हुई किस्मत भी चमकने वाली है।
तो दोस्तों, आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन कौन सी है, इन्हें क्या लाभ अपने जीवन में देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको इन्हीं राशियों के बारे में बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली इस लिस्ट में जिस राशि का नाम आता है दोस्तों, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बताना चाहेंगे कि आज 28 मार्च को पाप मोचनी एकादशी का पावन पर्व है और माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बरसेगी। अब धन संबंधित समस्याएं आपके जीवन से दूर हो जाएगी और अनेकों प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। यानी आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और कई प्रकार के प्रोजेक्टों पर काम करने का मौका मिलेगा। कार्यों में आ रही यानी दिक्कतें और रुकावटें भी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी कृपा से अब दूर होने वाली है और आपको नया प्रोजेक्ट मिलेगा। जमीन प्रॉपर्टी में इजाफा होगा, पैतृक संपत्ति में लाभ होगा, नए घर नए घर और भवन का निर्माण करेंगे, नई गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे और कुछ ज्वेलरी संबंधित चीज़ें खरीदारी करेंगे और घर के सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। बताना चाहेंगे कि इस समय आप अगर कोई नौकरी करते हैं तो पदोन्नत और प्रमोशन के योग बन रहे हैं, सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं, उच्चाधिकारियों का सपोर्ट मिलता नजर आएगा। अगर आपके कामों में कोई रुकावटें आ रही थी या फिर कोई व्यवधान आ रही थी तो सारे वो व्यवधान अब आपके दूर होने वाले हैं। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके जीवन में एक नया चमकदार यानी कि रोशन भरी जिंदगी देखने को मिलेगी, कुछ नए खुशखबरी देखने को मिलेगी, अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा। बता दें कि वैवाहिक जीवन काफ़ी सुखमय रहेगा, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों जिसकी लॉटरी लगने वाली है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि को अब बता दें कि अब आपकी लॉटरी लगने से कई लाभ देखने को मिलेंगे। घर परिवार में जहां खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा तो वहीं रुके हुए तमाम प्रोजेक्टों पर भी काम करके जल्द से जल्द मुनाफा कमा पाएंगे। बता दें कि दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। जो भी कामों में रुकावटें आ रही थी, परेशानियां आ रही थी, अब वो आपकी दूर होने वाली है। बता दें कि समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलेगी। अनेकों प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जो कुछ भी दिक्कतें थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, अब आपकी वो माता लक्ष्मी कृपा से दूर होने वाली है। बता दें कि घर परिवार में कुछ अनेकों प्रकार के सुख सुविधाएं प्राप्त करेंगे। अब अगली जो राशि आती है तीसरी दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के आपको बता दें कि आज 28 मार्च को पाप मोचनी एकादशी है। अब आप अपने जीवन में एक नया लाभ देखने को मिलेगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी, अनेक प्रकार की सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, धन संबंधित समस्याएं भी खत्म हो जाएंगी। माता लक्ष्मी कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा तो वहीं बंद किस्मत के ताले खुलेंगे। अब आपके दिन बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। इसीलिए कहा कि पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। बहत्तर वर्षों बाद आज 28 मार्च को पाप मोचनी एकादशी सात राशियों की लगने वाली है लॉटरी, उनमें से एक राशि आपकी भी है। जी हाँ दोस्तों, अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि की आपको बता दें कि आज 28 मार्च का दिन बहुत ही खास माना जा रहा है। इस दिन आपको विशेष लाभ होगा, अनेकों प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपके तमाम रुके हुए कार्य पूरे होंगे। नए प्रोजेक्टों पर काम कर सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी कर सकते हैं, रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए हैं तो विशेष लाभ होगा। अगर कोई काम पेंडिंग था तो वो अब पूरा होगा। बिजनेस व्यापार का विस्तार कर पाएंगे, दोस्तों में सहयोग बढ़ेगा, साथ ही साथ माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा और कुछ मदद और हेल्प मिलेगी, जिससे आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत देखने को मिलेगी। तो वही बता दें कि कुछ अच्छे कार्यों के लिए भी जाने जाएंगे। सत्र विरोधी गतिविधियों से थोड़ी सी आपको परेशानी होगी, थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। खासकर बता दें कि इसमें आप कोई नया काम शुरू कर सकते हैं। अगर कहीं आपका अटक गया था, पैसा फंस गया था तो वो भी वापस मिलता नजर आएगा। माता लक्ष्मी कृपा से आपको विदेश जाने की योजनाएं बना सकते हैं, विदेश जाने के सपने पूरे होंगे। अब अगली यानी यहाँ पर जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक प्रकार के सुख सुविधाएं प्राप्त करेंगे, सफलता कदम चूमेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, माता लक्ष्मी कदम आपके घर में पड़ेंगे। बता दें कि जो भी कार्य आपका रुका था, जो भी आपके कार्य पेंडिंग थे, उन कार्यों में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा और सफलताएं कदम चूमती चली जाएगी। बता दें कि आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। इसमें आपके कार्यों में आ रही रुकावटें भी अब दूर होगी। माता लक्ष्मी कृपा से विदेशी कंपनियों से विशेष लाभ होगा। विदेश जाने के सपने पूरे होंगे। स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा। पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना रहेगा। शिक्षा के मामले में काफ़ी ज़्यादा सफलता प्राप्त होगी। अनेकों प्रकार के सुख सुविधाएं प्राप्त होंगे। जीवन में चल रही परेशानियां अब आपकी खत्म होगी और अनेक प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। जो भी समस्याएं थी, जो भी दिक्कतें थी, अब आपकी वो दूर होने वाली है। अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के आपको बताना चाहेंगे कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं प्राप्त करेंगे। अब आपकी लॉटरी लग सकती है। लॉटरी सट्टा में आजमाएंगे भाग तो विशेष लाभ होता नजर आएगा। यानी कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। कपड़े के व्यापारी हैं, ज्वेलरी के व्याप ज्वेलरी के अगर व्यापारी हैं, ज्वेलरी का काम करते हैं तो विशेष लाभ होता नजर आएगा। मैनेजमेंट के क्षेत्र से जुड़े हुए तो विशेष लाभ होगा। बैंकिंग के क्षेत्र में अगर कोई कार्य रुका था तो वो पूरा होगा, यानी कि लोन वगैरह आपके पूरे हो सकते हैं। अनेक प्रकार के सुख सुविधाएं प्राप्त कर सकते हैं। जीवन में अब आप उपलब्धियां प्राप्त करेंगे, यानी कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और मान सम्मान के साथ साथ विशेष उपलब्धियां प्राप्त करेंगे। लाभ तो मिलेगा ही, साथ ही साथ आपके कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर होंगी। माता लक्ष्मी कृपा से खास दिन माना जा रहा है। अब अगली यानी जो सातवीं जो राशि है जिसकी लॉटरी लगने वाली है वो है यहाँ पर दोस्त बता दे वृषभ राशि। वृषभ राशि की आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी विशेष लगेगी और साथ ही धन के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, धन खर्चों में कमी आएगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा, समाज मान सम्मान बढ़ेगा। राजनीतिक क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा लगाव रखते हैं तो विशेष लाभ होगा। कई प्रकार के प्रोजेक्टों पर काम करेंगे तो लाभ होगा।
अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे और यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में लाभ होगा। पारिवारिक जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा। परिवार में जो अविवाहित जातक है उनके रिश्तों की चर्चाएं होंगी। साथ ही शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं, कथा वार्ता हो सकती है। विशेष रूप से कहा जाए तो कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके दिन अच्छे जाने वाले हैं और माता लक्ष्मी की कृपा से इन सात राशियों की विशेष खुशखबरी और विशेष लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माता लक्ष्मी जी। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।